Hello everyone, welcome to online e learning platform of agriculture and GK. दोस्तों, मैं अभिनय दीक्षित आप सभी का agriculture GK e learning platform में हार्दिक स्वागत करता हूं। इस वीडियो के माध्यम से हम बात करेंगे integrated pest management के बारे में। दोस्तों, अगर आप FCI Assistant Grade 3 और FCI Assistant Grade 2 manager post के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि ये टॉपिक आपके सिलेबस का पार्ट है और इसके अलावा जो और एग्रीकल्चर के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं उन सभी एग्जाम के लिए ये टॉपिक आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में मैं आप सभी से आसान भाषा में इसके बारे में डिस्कस करूंगा, जो भी इस टॉपिक के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके बारे में डिस्कस करूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अगर आप Food Corporation of India FCI Assistant Grade 3 exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंप्लीट कोर्स ले सकते हैं। हमारे कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट नोट्स, जो कि आपका प्रिंटेबल रहेगा फेज 1 और फेज 2 दोनों के लिए। क्वेश्चन बैंक आपको मिलेगी एक, आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट दिए जाएंगे और आपको यूट्यूब क्लासेस, क्लास नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे टेक्निकल पेपर के लिए। कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपको 1499 रुपीज़। इस अफोर्डेबल प्राइस पे आप इस कंप्लीट कोर्स को बाई कर सकते हो। अगर आपको ये कोर्स बाई करना है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको agriculture GK ऐप की लिंक मिल जाएगी और हमारे वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, वहां से आप इस कोर्स को बाई कर सकते हैं। और दोस्तों, अगर आपको हमारे जो प्रीवियस सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं, अगर आपको उनकी सक्सेस स्टोरीज देखनी है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहां पर आपको सक्सेस स्टोरी की वीडियो मिल जाएगी और जो हमने क्लासेस ली हैं अभी तक जो है उन क्लासेस की जो लिंक वगैरह है वो आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो आप हमारी प्रीवियस क्लासेस और जो सक्सेस स्टोरीज की वीडियोस हैं वो सभी देख सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। चलिए अब स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। दोस्तों, बात करते हैं integrated pest management के बारे में। जो आपका ipm होता है ये क्या होता है दोस्तों? बेसिकली दोस्तों जो आपका ipm होता है इसका मेन पर्पस क्या होता है, ये आपका जो है एक इको फ्रेंडली अप्रोच है, जिसका मेन उद्देश्य क्या है दोस्तों, जो है पेस्ट पॉपुलेशन को कंट्रोल करना, उसको जो है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल के नीचे रखना, ठीक है। और जो आपका integrated pest management होता है इसमें हम जो है बेसिकली कल्चरल हो गया आपका, मैकेनिकल हो गया और आपका बायोलॉजिकल हो गया, केमिकल हो गया, इन सभी मेथड्स के द्वारा जो है पेस्ट को कंट्रोल करते हैं। जो कि आपका केमिकल मेथड होता है इसको सबसे लास्ट में यूज करते हैं जब जो है पेस्ट पॉपुलेशन आपकी जो है इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल से ऊपर हो जाती है, जब आपकी इसको क्रॉस कर जाती है तब जो है हम केमिकल जो पेस्टिसाइड है उनको यूज करते हैं पेस्ट मैनेजमेंट के लिए। और जो आपका दोस्तों National Centre for Integrated Pest Management है ये आपका पड़ता है नई दिल्ली में, NCIPM।
ये आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, इसको आपको याद रखना है। चलिए अब एक लाइन में बात कर लेते हैं इसकी परिभाषा क्या है ipm की। तो ipm को आप इस तरीके से जो है कर सकते हो डिफाइन एक लाइन में। IPM is a sustainable approach to managing pest by combining biological, cultural, physical and chemical tools in a way that minimize economic, health and environmental risk. यानी कि आपका दोस्तों जो ipm है वो जो है एक सस्टेनेबल अप्रोच है जिसके अंतर्गत आप जो है कल्चरल, फिजिकल और आपका मैकेनिकल, बायोलॉजिकल और केमिकल टेक्निक को यूज करते हो और उससे आप जो है पेस्ट जो पॉपुलेशन होती है, पेस्ट का मैनेजमेंट होता है वो करते हो आप, और आप कोशिश करते हो कि ये जो आप कर रहे हो ये प्रोसेस, इसके दौरान जो है आपका जो इको फ्रेंडली प्रैक्टिसेस हैं उनको आप इन्वॉल्व करो और आपका जो इन्वायरमेंट है वो सेफ रहे। तो ये सभी जो है मेन फीचर्स हैं integrated pest management के। चलिए आगे बढ़ते हैं और दोस्तों बात कर लेते हैं objective of integrated pest management के बारे में, इसके उद्देश्य क्या हैं। तो इसका दोस्तों जो मेन उद्देश्य होता है वो क्या होता है, जो पेस्ट पॉपुलेशन है उसकी जो है जो पॉपुलेशन होती है उसको जो है बिलो इकोनॉमिक इंजरी लेवल रखना। जो आपका EIL होता है बिलो इकोनॉमिक इंजरी लेवल, इस पे जो है पेस्ट को रखना। और इसके अलावा जो आपका पेस्ट पॉपुलेशन होती है दोस्तों, इसको जो है आप इको फ्रेंडली मेथड्स के द्वारा कंट्रोल करना, जैसे आपका फिजिकल हो गया, कल्चरल हो गया, मैकेनिकल हो गया, बायोलॉजिकल हो गया, इनसे आपका जो इन्वायरमेंट होता है उसको कोई हार्म नहीं होती है, आपका इन्वायरमेंट सेफ रहता है। तो इन मेथड्स के द्वारा जो है आपका पेस्ट को कंट्रोल करना, और लास्ट में जब आपका इनसे कंट्रोल नहीं होता है तब आप यूज करते हो केमिकल मेथड को। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो है ये मेन इसका ऑब्जेक्टिव है कि आप जो है इको फ्रेंडली जो मेथड्स हैं उनके द्वारा आप पहले पेस्ट मैनेजमेंट करें और इससे आप जो ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर है उसको प्रमोट करें। क्योंकि जो आपका ipm है इसका जो कॉन्सेप्ट था वो लाया इसीलिए गया था कि जो आपका ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर है, जो आपका ऑर्गेनिक प्रोडक्शन है एग्रीकल्चर का, उसको बढ़ाया जाए और जो केमिकल्स हैं जिनसे हार्मफुल इफेक्ट होते हैं ह्यूमन पे और जो एनिमल्स होते हैं उन पे, तो उनसे बचाने के लिए ipm के कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया गया था। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है जो आपके नेचुरल फैक्टर्स होते हैं, जैसे आपका बायोलॉजिकल कंट्रोल हो गया, नेचुरल इनमीज हो गया क्रॉप्स के, तो उन सभी को यूज करें आप पेस्ट कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट आपका दोस्तों क्या है, सस्टेनेबल क्रॉप प्रोडक्शन को आप प्रमोट करें। इसके अलावा क्या होता है आपका, जो आपके नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जैसे आपका बायोलॉजिकल कंट्रोल एजेंट्स हो गया और आपका नेचुरल इनमीज हो गया, वायरसेस हो गया, बैक्टीरिया हो गया और आपका फंगस हो गया, इन सभी के द्वारा आप जो है पेस्ट मैनेजमेंट करें।
तो ये सभी इसके मेन फीचर होते हैं, ये इसके मेन ऑब्जेक्टिव हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात कर लेते हैं कल्चरल मेथड के बारे में। कल्चरल मेथड के द्वारा आप कैसे जो है पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हो, जानते हैं इसके बारे में। तो आपका जो कल्चरल मेथड होता है दोस्तों, इसको बोलते हैं एग्रोनॉमिक प्रैक्टिसेस। इसमें आप जो एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस होती हैं, जैसे आपका जो कल्चरल प्रैक्टिसेस होती हैं जिसमें आपका जो है क्रॉप रोटेशन हो गया, प्रूनिंग हो गया, थिनिंग हो गया, क्रॉप रिफ्यूज डिस्ट्रक्शन हो गया आपका, फर्टिलाइजर मैनेजमेंट हो गया, टिलेज आपका हो गया, वाटर मैनेजमेंट हो गया, इंटरक्रॉपिंग हो गया, इन सभी के द्वारा आप जो है पेस्ट की पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हो। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ क्रॉपिंग टेक्निक के बारे में और उनसे आप किस पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हो इसके बारे में जान लेते हैं। ये सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है आपके एग्जाम्पल हैं, ये आपको याद रखने हैं। मैं अभी आपको एक एक के बारे में बता रहा हूँ। दोस्तों पहला आपका आता है प्लविंग। जब आप जो है जुताई करते हो तो उससे आप जो है रेड हेरी कैटरपिलर को कर सकते हो कंट्रोल। दूसरा दोस्तों आपका आता है पडलिंग। पडलिंग आपकी जो है राइस क्रॉप में होती है और इससे आप जो है राइस मिली बग को कंट्रोल कर सकते हैं। तीसरा दोस्तों आपका आता है ट्रीमिंग एंड प्लास्टरिंग। इससे क्या होता है, आप जो है राइस ग्रास, ग्रास हॉपर को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है पेस्ट फ्री सीड मटेरियल, यानी कि आप जब सीड को सोइंग करें तो आप ऐसे सीड को यूज करें जिसमें पेस्ट जो है ना लगा हो। पेस्ट फ्री जो आपका मटेरियल है उसको आप यूज करेंगे तो इससे आप जो है पोटैटो ट्यूबर मॉथ को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका है हाई सीड रेट। जब आप सीड रेट को अधिक मात्रा में यूज करोगे तो इससे आपका जो है सोरगम सूट फ्लाई को आप कर सकते हो कंट्रोल। नेक्स्ट आपका आता है प्लांट डेंसिटी। जब आप जो है सघन क्रॉप बोते हो तो फिर क्या होता है आपका दोस्तों, राइस ब्राउन प्लांट हॉपर जो आपका होता है वो इससे होता है कंट्रोल। नेक्स्ट आपका दोस्तों आ, आता है अर्थिंग अप। अर्थिंग अप आपका दोस्तों जो है शुगर केन हो गया और आपका पोटैटो हो गया, इसमें की जाती है। तो इससे आपका जो शुगर केन व्हाइट फ्लाई होता है इसे आप कर सकते हो कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है डिस्ट्रक्शन ऑफ वीड होस्ट, यानी कि जो आपके वीड्स हैं अगर आप उनको किल कर देते हो तो आप जो है सिट्रस फ्रूट सकिंग मॉथ को कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट आपका आता है डिस्ट्रक्शन ऑफ अल्टरनेट होस्ट। जो आपके क्रॉप है उसके जो अल्टरनेट होस्ट हैं उनको अगर आप जो है जो, जो पेस्ट लगते हैं क्रॉप में उनके जो अल्टरनेट होस्ट हैं अगर आप उनको किल कर देते हैं तो इससे आप क्या करेंगे, कॉटन व्हाइट फ्लाई को कर सकते हैं कंट्रोल इसके द्वारा। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है फ्लडिंग, यानी कि अगर आप खेत में पानी भर देते हो तो उससे आपका राइस आर्मी वार्म नामक डिजीज जो आपका रोग हो, सॉरी जो आपका पेस्ट होता है वो होता है कंट्रोल इससे, माफ करिएगा। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है ट्रेस मल्चिंग। जब आप मल्चिंग करते हैं तो आप जो है sugar cane early shoot borer को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका आता है प्रूनिंग और टॉपिंग। जब आप दोस्तों जो है प्रूनिंग करते हैं या जो है टॉपिंग कर देते हैं, जो ऊपर की पत्तियां होती है जब उनको आप तोड़ देते हैं तो इससे क्या होता है आपका जो है राइस स्टेम बोरर को आप कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों इंटरक्रॉपिंग।
इसमें क्या होता है दोस्तों, आप जो है एक से अधिक फसलें बोते हैं एक साथ, तो इससे क्या होता है दोस्तों, आपका जो है सोरघम स्टेम बोरर नामक जो आपका पेस्ट होता है वो होता है कंट्रोल। नेक्स्ट आपका आता है ट्रैप क्रॉपिंग। इसमें आप जो है मेन क्रॉप के साथ जो है ट्रैप क्रॉप को ग्रो करते हो, तो इससे आपका जो है क्या होता है, डायमंड बैक मॉथ नामक पेस्ट आपका होता है कंट्रोल। नेक्स्ट आपका आता है वाटर मैनेजमेंट। जब आप जो है इरिगेशन को जो रिक्वायर होती है उसी के अकॉर्डिंग देते हो, तो इससे आपका जो है ब्राउन ब्राउन प्लांट हापर नामक जो पेस्ट होता है वो होता है कंट्रोल। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है टाइमली हार्वेस्टिंग। अगर आप टाइमली हार्वेस्टिंग करते हैं तो आप जो है स्वीट पोटैटो वीविल को कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और अब बात कर लेते हैं जो आपका कल्चरल प्रैक्टिसेस है उसके आपका जो पहला उसका एग्जाम्पल है इंटरक्रॉपिंग का, इसके बारे में जान लेते हैं। तो आपकी जो इंटरक्रॉपिंग दोस्तों होती है क्या होती है, इंटरक्रॉपिंग में हम क्या करते हैं, बेसिकली एक साथ खेत में जो है दो या दो से अधिक क्रॉप्स को हम उगाते हैं, तो इसको कहते हैं इंटरक्रॉपिंग। जैसे आपका दोस्तों कॉलीफ्लावर है, कॉलीफ्लावर में जब आप ओनियन को उगा देते हो उसके साथ में, तो इससे आपका जो है डायमंड बैक मॉथ नामक जो आपका पेस्ट होता है उसके उसको आप कर सकते हो कंट्रोल इससे। दूसरा दोस्तों आपका आता है मस्टर्ड, कॉलीफ्लावर प्लस मस्टर्ड, जब इनको आप जो है ग्रो करते हो साथ में तो आपका डायमंड बैक मॉथ को आप कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है ओनियन। इसमें अगर आप अगाथी को ग्रो करते हो साथ में तो आप थ्रिप्स को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है बनाना क्रॉप। बनाना में अगर आप मैरी गोल्ड ग्रो करते हैं साथ में, जो आपका गेंदा होता है अगर आप उसको लगाते हो साथ में, तो इससे आप जो है निमेटोड के पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकते हो, इसको मैनेज कर सकते हो। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है ब्रिंजल क्रॉप। ब्रिंजल में अगर आप जो है सोलेनम नाइग्रम अगर आप इसे ग्रो करते हैं तो आप व्हाइट फ्लाइज को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये कुछ जो है इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं और उनकी इंटर क्रॉप हैं, तो अगर आप इनको यूज करते हो तो आप जो है पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं ट्रैप क्रॉपिंग के बारे में। ट्रैप दोस्तों क्रॉपिंग क्या होती है, इसमें दोस्तों क्या होता है, जैसे मान लो ये आपकी एक फील्ड है, इसके दोस्तों जो आपकी मेड़ होती है, मेड़ पे आप जो है ट्रैप क्रॉप को ग्रो करते हैं। मेड़ पे दोस्तों आप जो है ट्रैप क्रॉप को ग्रो करेंगे और जो ये बीज का एरिया होता है इसमें आप जो है मेन क्रॉप को ग्रो करेंगे। मेन क्रॉप आप यहाँ पर उगाते हैं और जो आपका ये होता है एरिया जो मेड़ आपकी होती है इस पर आप ग्रो करते हैं ट्रैप क्रॉप को। तो इससे दोस्तों क्या होता है, जो आपका पेस्ट होता है वो ट्रैप क्रॉप में लगता है और आपकी मेन क्रॉप जो है बच जाती है। तो यही दोस्तों इसका मेन पर्पज होता है ट्रैप क्रॉपिंग का, कि इससे क्या होता है दोस्तों, आपका जो मेन क्रॉप होती है उसमें जो है इंसेक्ट का डैमेज नहीं हो पाता है और आपकी जो ट्रैप वाली जो क्रॉप होती है जो आप लगाते हो मेड़ पे उसमें डैमेज होता है।
दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट ट्रैप क्रॉप्स के बारे में और उनसे कौन सा पेस्ट होता है कंट्रोल इसके बारे में। तो दोस्तों पहला आपका आता है कॉलीफ्लावर। इसमें अगर आप मस्टर्ड को ग्रो करते हो ट्रैप क्रॉप के रूप में तो आप डायमंड बैक मॉथ को कंट्रोल कर सकते हैं। दूसरा दोस्तों आपका आता है टोमेटो। इसमें अगर आप अफ्रीकन मैरीगोल्ड को ग्रो करते हैं एज अ ट्रैप क्रॉप तो आप हेलिकोवर्पा को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है भिंडी की क्रॉप, जिसे ओकरा कहते हैं। अगर आप इसमें कैस्टर को ग्रो करते हैं ट्रैप क्रॉप के रूप में तो आप स्पोडोप्टेरा नामक पेस्ट को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये आपकी कुछ ट्रैप क्रॉप हैं, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं फर्टिलाइजर मैनेजमेंट के बारे में। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, आप जो है जो फर्टिलाइजर होता है, जो आपका मैन्योर होता है, इसके द्वारा आप जो है पेस्ट को करते हैं कंट्रोल। दोस्तों अगर जो है आपके फील्ड में नाइट्रोजन जो आपका फर्टिलाइजर है, अगर इसकी हाई डोज है तो ये जो है इंसेक्ट पेस्ट को बढ़ाता है, उनके इन्फेस्टेशन को बढ़ाता है। लेकिन दोस्तों अगर बात की जाए पोटेशियम की, अगर आप पोटेशियम यूज करते हो लोअर क्वांटिटी में, अगर आप पोटेशियम कम यूज करते हैं अपने फील्ड में, तो इससे आपका जो है पेस्ट का जो इन्फेस्टेशन है वो बढ़ जाएगा, यानी कि आपको पोटेशियम की हाई डोज यूज करनी है अपनी क्रॉप में। सेम केस आपका जो है आता है फास्फोरस में भी और पोटेशियम में भी। दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जो है होस्ट प्लांट के बारे में और उनसे उनमें कौन-कौन से इंसेक्ट लगते हैं इसके बारे में, और जो आपका फर्टिलाइजर मैनेजमेंट है वो आप कैसे करें इन क्रॉप में जिससे आप जो है इन पेस्ट को कंट्रोल कर पाएँ। तो दोस्तों पहला आपका आता है राइस। राइस में दोस्तों आप जो है थ्रिप्स को, आपका जो ग्रीन लीफ हॉपर होता है, रोल मैगट होता है, आपका लीफ फॉडर होता है, इन सभी पेस्ट को रोकने के लिए अगर आप जो है हाई डोज यूज करते हो पोटेशियम सॉरी पोटेशियम की, तो आप जो है पेस्ट इंसिडेंस को रोक सकते हैं। यानी कि आपका जो है इन पेस्ट को रोकने के लिए आपको जो है अपने फील्ड में हाई डोज यूज करनी है पोटेशियम की। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है leaf fodder, gall midge, brown plant hopper, yellow stem borer और आपका व्हाइट ब्लैक प्लांट हॉपर। इन सभी पेस्ट के लिए अगर आप जो है अपने फील्ड में हाई डोज यूज करोगे नाइट्रोजन की, तो इनका जो इन्फेस्टेशन है वो बढ़ जाएगा। तो आपको हमेशा इन सभी पेस्ट को रोकने के लिए अपने क्रॉप में जो नाइट्रोजन है उसको जो रिकमेंडेड डोज है उसी के अकॉर्डिंग यूज करना है, आपको हाई जो है डोज नहीं यूज करना है, नहीं तो इनका इन्फेस्टेशन बढ़ जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है व्हीट क्रॉप। व्हीट में आपका जो है जो कट वार्म होता है, जिसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, मिथिमना सेपेराटा। अगर आपको इस पेस्ट को कंट्रोल करना है तो आप जो है नाइट्रोजन जो आपकी होती है इसकी जो रिकमेंडेड डोज है उसी को यूज करें, इसकी हाई डोज को यूज ना करें।
नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है सोरघम। इसमें लगता है आपका सूट फ्लाई। अगर आपको इसको कंट्रोल करना है तो आप जो है हाई डोज यूज करें आपका जो है फास्फोरस की। जो आपका फास्फोरस होता है इसकी आप अगर हाई डोज यूज करते हो तो आप सोरगम सूट फ्लाई को रोक सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है कॉटन। कॉटन में आपका जो पिंक बॉल वॉर्म है और लीफ हॉपर है, इसके लिए आप अगर हाई डोज यूज करते हैं नाइट्रोजन की तो इससे आपका जो है इन्फेस्टेशन बढ़ जाएगा और क्रॉप में डैमेज ज़्यादा करेगी ये। तो आपको ऑलवेज कॉटन क्रॉप में नाइट्रोजन की रिकमेंडेड डोज यूज करनी है। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है चिकपी। इसमें आपका लगता है हेलिकवर्पा अर्मीजेरा। इसको रोकने के लिए आपको जो है नाइट्रोजन की जो लिमिटेड डोज है वही यूज करनी है, जो रिकमेंडेड डोज है वही यूज करनी है। अगर आप अधिक मात्रा में यूज करते हो नाइट्रोजन तो आपका पेस्ट लग जाएगा, पेस्ट जो है आपका बढ़ जाएगा। और इसके अलावा आपको जो है पोटेशियम और फास्फोरस की जो है मात्रा को जो है ज़्यादा यूज करना है, तो इससे आप जो है चिकपी क्रॉप में हेलिकवर्पा अर्मीजेरा को कंट्रोल कर पाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं फिजिकल कंट्रोल के बारे में। फिजिकल कंट्रोल दोस्तों क्या होता है, इसमें आप जो है जो आपका टेम्परेचर हो गया, मॉइस्चर हो गया और आपका सन ड्राइंग हो गया, इन सभी मेथड्स के द्वारा आप जो है पेस्ट को कंट्रोल करते हैं। तो ये सभी आपके फिजिकल मेथड्स में आते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जो है टिप्स के बारे में। जैसे आपका हो गया हॉट वाटर ट्रीटमेंट। अगर आप जो है ये करते हो 50 to 55 degree Celsius for 15 minutes, तो आप जो है राइस वाइट टिप निमेटोड को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर आप राइस वाइट टिप निमेटोड को कंट्रोल करना चाहते हैं तो आप उस क्रॉप में हॉट वाटर ट्रीटमेंट कर दें 50 से 55 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे 15 मिनट के लिए, तो इससे आपका राइस वाइट टिप निमेटोड हो जाएगा कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है cold storage of fruit and vegetable. इससे आप जो है फ्रूट फ्लाई को कंट्रोल कर सकते हो और आपका जो टेम्परेचर है वो क्या रहेगा, 1 to 2 degree Celsius temperature for 12 to 20 days. Next दोस्तों आपका आता है ड्राइंग ऑफ सीड। अगर आपके सीड का मॉइस्चर लेवल 10% से कम है तो इससे आप जो है सीड के डेवलपमेंट को रोक सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है फ्लडिंग। अगर आप अपनी फील्ड में जो है पानी भर देते हो तो इससे आप जो है कट वार्म को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है फ्लेम थ्रोवर्स। ये एक दोस्तों डिवाइस होता है जिससे आप जिससे जो है दोस्तों आग निकलती है, तो इसके द्वारा क्या होता है आप जो है लोकस्ट को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है सन ड्राइंग। सन ड्राइंग से जो आपके स्टोरेज पेस्ट होते हैं उनको आप जो है कर सकते हैं कंट्रोल। तो ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट फिजिकल मेथड्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हो ipm की प्रैक्टिसेस में।
नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है मैकेनिकल मेथड। इसमें दोस्तों क्या होता है, जो आपका मैकेनिकल डिवाइस होते हैं, मैनुअल ऑपरेशन होते हैं, इसके द्वारा आप जो है पेस्ट को करते हैं कंट्रोल। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ जो है मैनुअल फोर्सेस के बारे में। मैनुअल जो ऑपरेशन है जो आप खुद कर सकते हो उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों इसमें पहला आपका आता है हैंड पिकिंग। अगर आपके क्रॉप में जो कैटरपिलर्स है, अगर इनकी पॉपुलेशन एक लिमिटेड मात्रा में है तो इनको आप हैंड पिक कर सकते हैं और क्रॉप से अपनी निकाल सकते हैं। दूसरा दोस्तों आपका आता है sieving and winnowing. Red flower beetle को आप जो है सीविंग से निकाल सकते हैं और राइस वीविल को आप जो है विनोइंग करके निकाल सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है passing rope across rice field. इससे आप दोस्तों जो है केस वर्म को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों हुकिंग। जो आपका आयरन हुक होता है इसको यूज करते हैं एडल्ट रेनोसेरेस बीटल को रोकने के लिए, कंट्रोल करने के लिए। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ जो है इंपॉर्टेंट मैकेनिकल एक्सक्लूजन मेथड के बारे में, जिनके द्वारा आप जो है पेस्ट को कर सकते हैं कंट्रोल। इसमें दोस्तों पहला आपका आता है रैपिंग। रैपिंग दोस्तों क्या होता है, जो जो आपका फल होता है इसको आप जो है रैप कर देते हैं तो इससे क्या होता है, आपका जो है प्रोमीग्रेनेट जो आपका होता है उसका फ्रूट बोरर जो आपका होता है, फ्रूट बोरर ऑफ प्रोमीग्रेनेट, इसको आप जो है कर सकते हैं कंट्रोल बाय रैपिंग प्रोसेस। दूसरा आपका आता है दोस्तों आता है बैंडिंग, बैंडिंग विथ ग्रीस। जो आपका दोस्तों आम का पौधा होता है उसका जो ट्रंक होता है, ट्रंक में आप जो है ग्रीस लगा देते हैं, ग्रीस। तो इससे दोस्तों क्या होता है, जो आपका मिलीबग होता है मैंगो में, मैंगो मिलीबग, ये आपका जो है पेड़ पर चढ़ नहीं पाता है और ये आपका चिपक जाता है ग्रीस से और आपका जो है पेड़ में जो है मिलीबग का इन्फेस्टेशन नहीं हो पाता है। तो जो बैंडिंग होता है, बैंडिंग विथ ग्रीस, इसके द्वारा आप जो है मैंगो मिलीबग को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है ट्रेंचिंग, यानी कि आपका दोस्तों जो है जो क्रॉप है उसके चारों ओर खाई खोदना। जब आप खाई खोद देते हैं तो इससे क्या होता है, जो आपके लार्वा होते हैं रेड हेरी कैटरपिलर के, ये आप कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है टीन बैरियर्स। टीन बैरियर के द्वारा आप जो है कोकोनट ट्री के ट्रंक को प्रिवेंट कर सकते हैं चूहों के डैमेज से, रैट को आप कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है रैट प्रूफ स्ट्रक्चर। आपको जब आप स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट को कंट्रोल करना चाहते हैं तो उस टाइम पे आपको ध्यान देना है कि आपका जो गोडाउन वगैरह है वो ऐसा बना हो जिसमें आपका जो है वो फ्यूमिगेशन उसमें किया गया हो और उसमें जो है जो रैट वगैरह होते हैं, जो आपके रोडेंट्स होते हैं, वो उसमें प्रवेश ना कर पाएँ। तो आप जो है रेड रेड जो है प्रूफ स्ट्रक्चर बनाइए जिससे आप जो है जो आपके स्टोर्ड ग्रेन पेस्ट हैं उनको आप कंट्रोल कर पाएँ, जो आपके रोडेंट्स वगैरह हैं इनको आप कर पाएँ कंट्रोल।
चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं लाइट ट्रैप के बारे में। लाइट ट्रैप दोस्तों क्या होता है, ये दोस्तों एक डिवाइस होता है, ये देखिए लगा हुआ है, ये जो है क्रॉप में जगह जगह पे आप इसको कर सकते हैं इंस्टॉल। दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें जो है एक लाइट लगी होती है जिसको इलेक्ट्रिक या आपका जो सौर ऊर्जा होती है, जो आपकी सोलर एनर्जी होती है, उससे जो है इसको रोशनी मिलती है, जलता है रात में। इसको रात में जो है ऑन कर देते हैं। और ये आपकी दोस्तों एक बाल्टी है, इस बाल्टी में आप जो है केरोसिन ऑयल हो गया या कोई केमिकल जो है इसमें डाल देते हैं। तो जो आपके इंसेक्ट वो होते हैं जो आपके लाइट को देख करके अट्रैक्ट होते हैं, वो इंसेक्ट क्या करते हैं, लाइट के पास आते हैं और इस बाल्टी में गिर जाते हैं, गिर के जो है वो मर जाते हैं या इसमें फंस जाते हैं, डूब जाते हैं। तो इस तरीके से दो, से दोस्तों आप जो है लाइट ट्रैप के द्वारा इंसेक्ट को जो है कर सकते हैं कंट्रोल। फिर दोस्तों आपका आता है फेरोमोन ट्रैप। फेरोमोन ट्रैप क्या होता है दोस्तों? फेरोमोन ट्रैप में दोस्तों ये होता है कि फेरोमोन ट्रैप इसमें आपका जो बेसिकली यूज होता है वो आपका होता है सेक्स फेरोमोन ट्रैप। इसका यूज क्या होता है दोस्तों, जो आपका फीमेल होती है, ठीक है, फीमेल जो आपका होता है, फीमेल के कुछ हार्मोन्स होते हैं सेक्स हार्मोन, उनको आप जो है एज अ ट्रैप यूज करते हैं, इसमें डाल देते हैं। तो इससे क्या होता है, जो आपका मेल होता है इंसेक्ट, उसको क्या लगता है कि उसके मतलब जो ट्रैप होता है उसको लगता है कि ट्रैप के अंदर जो है फीमेल है, तो फीमेल से मेटिंग के लिए जो आपका मेल होता है वो जाता है और इसमें फंस करके मर जाता है या इसमें जो है फंस जाता है, फिर उसको आप जो है कर सकते हैं कंट्रोल। तो दोस्तों इस टाइप से आप जो है जो आपका फेरोमोन ट्रैप है उसको यूज करते हो और आप जो है पेस्ट को करते हो कंट्रोल। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट ट्रैप्स के बारे में। तो दोस्तों इसमें पहला आपका आता है येलो स्ट्रिकी ट्रैप्स, ये आपके जो है एफिड्स और जैसिड को कंट्रोल करते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है बैट ट्रैप्स, जिसमें आपका फिश मील ट्रैप जो होता है वो सोरगम सूट फ्लाई को कंट्रोल करता है। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है methyl eugenol trap for fruit flies. अगर आप मिथाइल यूजिनॉल ट्रैप को यूज करते हैं तो इससे आप फ्रूट फ्लाई को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है प्रोब ट्रैप, इसको आप जो है स्टोर्ड जो इंसेक्ट होते हैं उनको आप कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है Tamil Nadu agriculture university automatic insect removal bin. इस बिन को आप जो है जो आपका स्टोरेज होता है वहाँ पर इसको आप यूज कर सकते हैं और ये आपका जो है ऑटोमेटिकली जो पेस्ट होते हैं उनको जो है निकाल देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर आप food corporation of India FCI assistant grade second manager exam के लिए अप्लाई किए हैं, साथ में अगर आपने FCI assistant grade 3 technical post के लिए भी अप्लाई किया है तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इसका कंबो पैक बाई कर सकते हैं। कंबो पैक में आपको FCI AG 2 और AG 3 दोनों का कंबाइंड नोट्स मिल जाएगा। इस कोर्स का प्राइस हमने काफ़ी अफोर्डेबल रखा है, ओनली जो है 2399 रुपीज़ में आप इस कोर्स को ले सकते हैं। इस कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं दोस्तों फेज़ वन और फेज़ टू का complete notes as per syllabus, question bank मिलेगी आपको, आपको फुल लेंथ मॉक टेस्ट मिलेंगे। आपको दोस्तों हम 20 के आसपास मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें फुल लेंथ आपको जो है 20 मॉक टेस्ट दिए जाएंगे, जो कि आपके फेज़ वन और फेज़ टू दोनों के होंगे और आपके दोनों एग्जाम के होंगे। इसके अलावा आपको यूट्यूब क्लासेस दी जाएंगी और क्लास नोट्स दिए जाएंगे टेक्निकल पेपर के लिए। साथ साथ में आपको ओल्ड पेपर्स दिए जाएंगे और इंटरव्यू गाइडेंस भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा। ये हमारा श्योर सिलेक्शन बैच है। अगर आप इस कोर्स को इनरोल करते हो तो इसके बाहर से आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको ये कोर्स बाय करना है, अपना सिलेक्शन इंश्योर करना है, तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। इसको बाय करने की लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी है। वहां से आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट से इस कोर्स को ले सकते हैं। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे एनी टाइम इस नंबर पे कॉल कर सकते हो, अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हो और फिर इस कोर्स को बाई कर सकते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल के बारे में। दोस्तों ये क्या होता है, इसमें आप जो है जो बायो कंट्रोल एजेंट्स होते हैं और आपके जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं और जो आपके रेजिस्टेंट वैरायटीज़ होती हैं, इन सभी का यूज करते हैं आप जो है पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए। तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बायो कंट्रोल एजेंट के बारे में और उनसे कौन-कौन से पेस्ट होते हैं मैनेज, इनके बारे में। ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल हैं, इनको आप रट लीजिएगा क्योंकि ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं। दोस्तों पहला आपका आता है पैरासिटॉइड। इसमें पहला आपका है इग पैरासिटॉइड। ये आपको याद रखना है, जो आपका ट्राइकोग्रामा है ये आपका जो है इग पैरासिटॉइड है, ये आपको याद रखना है। आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन जो है कई बार एग्जाम में पूछा गया है। दोस्तों पहला आपका है ट्राइकोग्रामा स्पीसीज। इससे आप जो है बोरर्स को और बॉल वॉर्म को कंट्रोल कर सकते हैं अगर आप इसको यूज करते हैं। दूसरा दोस्तों आपका आता है टेलिनोमस जीमस। इसके द्वारा आप जो है स्पोडोप्टेरा को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है एक लार्वल पैरासिटॉइड। इसमें आपका पहला क्या आता है चिलोनस ब्लैक बर्नी। इसके द्वारा आप जो है कॉटन बॉल वर्म को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है लार्वल पैरासिटॉइड। इसमें क्या आपका आता है ब्रैकन ब्रेविकॉर्निस। ये आपका जो है लार्वल पैरासिटॉइड है। इसके द्वारा आप जो है कोकोनट ब्लैक हेडेड कैटरपिलर को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है ब्रैकन हेबेटर। इसके द्वारा आप जो है कॉटन बॉल वार्म को कर सकते हैं कंट्रोल। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं कुछ और जो है बायो कंट्रोल एजेंट्स के बारे में। दोस्तों इसमें पहला आपका आता है प्रिडेटर्स।
इसमें दोस्तों पहला आपका है ग्रीन लेस विंग, जिसका बॉटनिकल नेम क्या होता है, साइंटिफिक नेम क्या होता है इसका, क्राइसोपरला कॉर्निया, ग्रीन लेस विंग। इसके द्वारा आप जो है सॉफ्ट बॉडीड होमोप्टेरियन इंसेक्ट को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट आपका दोस्तों आता है ऑस्ट्रेलियन लेडी बर्ड बीटल, इसके द्वारा आप जो है मिली बग को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है इंसेक्ट पैथोजेंस, यानी कि आपका माइक्रो ऑर्गेनिज्म। इससे पहला आपका दोस्तों आता है NPV, nuclear polyhedrosis virus of Helicoverpa armigera. इसके द्वारा दोस्तों आप जो है ग्राम क्रॉप में हेलिकवर्पा अर्मीजेरा नामक पेस्ट को कर सकते हैं कंट्रोल। अगर आप एनपीवी को यूज करते हैं तो इससे आपका जो है जो, जो ये पेस्ट है इसको आप कर सकते हैं कंट्रोल। दूसरा दोस्तों आपका आता है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ये एक बैक्टीरिया है, इसके द्वारा आप जो है लेपिडोप्टेरियन इंसेक्ट को कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है बाउवेरिया बैसियाना, ये आपका एक फंगस है, इसके द्वारा आप जो है इंसेक्ट को कर सकते हैं कंट्रोल। दोस्तों अब बात कर लेते हैं फंगस एंटागोनिस्टिक्स के बारे में। तो इसमें पहला आपका आता है ट्राइकोडर्मा विरिडी, दूसरा आपका आता है ट्राइकोडर्मा हॉर्जिनम। इनके द्वारा आप जो है root rot and wilt causing fungi fungi जैसे आपका जो है Rhizoctonia solani, Macrophomina phaseolina, Fusarium species जैसे जो आपके फंगस है इनको आप कर सकते हैं कंट्रोल पल्सेस में, कॉटन में, ऑयल सीड में, वेजिटेबल्स में। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है स्यूडोमोनास फ्लोरेसेंस, इसके द्वारा आप जो है रूट काजिंग फंगस को, रूट रॉट काजिंग फंगस को कर सकते हैं कंट्रोल क्रॉप्स में। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है वीड किलर्स, यानी कि ऐसे आपके जो है बायो कंट्रोल एजेंट्स जो आपके वीड्स को किल करते हैं। तो इसमें पहला दोस्तों आपका आता है नियोचेटिना ब्रूची, दूसरा आपका आता है नियोचेटिना आइकॉर्नी। ये बीटल्स हैं दोस्तों, इन बीटल्स की हेल्प से आप जो है वाटर हैसियंथ को, एक्वेटिक जो कि वीड है आपका, इसको आप कर सकते हैं कंट्रोल। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है जाइगोग्रामा बाइकोलोराटा, ये भी एक बीटल, बीटल है दोस्तों, इसके द्वारा आप जो है पार्थेनियम वीड को कर सकते हैं कंट्रोल। तो ये कुछ दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो कि आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम में इनसे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपको ये लिस्ट पूरी याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात कर लेते हैं कुछ और जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं बायोलॉजिकल कंट्रोल से संबंधित उनके बारे में। तो दोस्तों जो आपका माइक्रोबियल कंट्रोल होता है ये जो है एक ब्रांच है बायोलॉजिकल कंट्रोल की, और जो आपका माइक्रोबियल कंट्रोल है इस टर्म को दिया था स्टर्न हर्स ने 1949 में।
माइक्रोबियल कंट्रोल दोस्तों क्या होता है, इसमें आप जो है जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जैसे आपका फंगस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, निमेटोड हो गया आपका, और आपका वायरस हो गया, इनकी हेल्प से आप जो है पेस्ट को करते हैं कंट्रोल। जो आपका दोस्तों टर्म है बायोलॉजिकल कंट्रोल, इसको क्वाइंट किया था एच एस स्मिथ ने 1888 में। दोस्तों पहली बार जो है well planned successful biological control किया गया था। तो ये भी आपको याद रखना है कि 1888 में दोस्तों पहली बार जो है सक्सेसफुली बायो कंट्रोल किया गया था। नेक्स्ट दोस्तों क्या है आपका 1898 में दोस्तों क्या हुआ था, भारत में दोस्तों पहली बार कोई नेचुरल एनिमी जो है को जो है किया गया था इंट्रोड्यूस। भारत में कोई नेचुरल एनिमी पहली बार कब आया था, वो आपका आया था 1898 में। नेक्स्ट क्या आपका इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, project directorate of biological control PDBC, ये आपका दोस्तों पड़ता है बेंगलुरु में। इसकी स्थापना हुई थी 1993 को। ये आपको याद रखना, ये इंपॉर्टेंट आपका इंस्टीट्यूट है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है इसके बारे में। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं लीगल कंट्रोल मेथड्स के बारे में। दोस्तों इनमें क्या होता है, इनमें आप जो है जो आपका एंट्री होती है पेस्ट की, उसको आप प्रिवेंट कर सकते हो, उसके एस्टेब्लिशमेंट को आप जो है रोक सकते हो। जैसे आपका, आप किसी दूसरे देश से जो आपका प्लांट हो गया, या आपका कोई प्लांट हो गया, या कोई आपका जो है सीड हो गया, या आपका अनाज हो गया, उसको अगर आप मंगाते हो किसी दूसरे देश से, तो उसको आप जो है मंगाने से पहले उसकी जांच की जाती है, उसके क्वारंटाइन वगैरह उसका किया जाता है, उसको जांच किया जाता है, और अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होती है तो उसको क्वारंटाइन करने के बाद फिर आप जो है उसको यूज करते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या होता है, इसमें जो है बेसिकली आपका जो है गवर्नमेंट ने कुछ लेजिस्लेशन और जो है एक्ट बना रखे हैं, जिनके द्वारा वो जो है जो दूसरी कंट्री हैं, दूसरे स्टेट हैं, उनसे जो है पेस्ट को जहाँ पर पेस्ट नहीं पाए जाते हैं वहाँ पर पहुँचने से रोकते हैं, कंट्रोल करते हैं। दोस्तों कुछ आपके स्पेसिफिक पेस्ट होते हैं जो आपके स्पेशल जो है प्लेस पे पाए जाते हैं, और अगर आप उस पेस्ट से इन्फेक्टेड क्रॉप को ले आते हो अपने प्लेस पे जहाँ पर वो पेस्ट नहीं पाया जाता है, तो वो पेस्ट आपका जो है आपके प्लेस पर भी आ जाता है, और फिर वो पेस्ट आपके प्लेस पे आ करके वहाँ पर अटैक करता है और वहाँ पर जो है क्रॉप को डैमेज करता है, फिर आप फिर वो पेस्ट जो है आपका वहाँ पर फैल जाता है। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पेस्ट लेजिस्लेशन के बारे में। तो पहला दोस्तों आपका है अपने इंडिया के पॉइंट ऑफ व्यू से 1914 का ईयर। इसमें आपका दोस्तों जो है destructive insect and pest act आया था, जिसको DIPA कहते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका है 1919, इसमें दोस्तों क्या हुआ था आपका Madras agricultural pest and disease act आया था। नेक्स्ट आपका दोस्तों है 1968, इसमें आपका इंसेक्टिसाइड एक्ट आया था। तो ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट हैं, इनको आपको याद रखना है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं प्लांट क्वारंटाइन के बारे में। ये दोस्तों क्या होता है, इसमें दोस्तों आप जो है लीगल रिस्ट्रिक्शन करते हो मूवमेंट का, प्लांटिंग मटेरियल का, एक देश से दूसरे देश में, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में। मतलब अगर कोई ऐसा प्लांटिंग मटेरियल है जो आपका जो है उसमें पेस्ट का इन्फेस्टेशन है, तो उसको आप किसी ऐसे प्लेस पर जहाँ पर उसका इन्फेस्टेशन नहीं है वहाँ पर जाने से रोकते हैं। तो इसके लिए आप जो है प्लांट क्वारंटाइन को यूज करते हैं। अगर दोस्तों बात की जाए directorate of plant protection quarantine and storage, तो दोस्तों इसकी जो है स्थापना 1946 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा फरीदाबाद में की गई थी, जो आपका पड़ता है हरियाणा में। इसका दोस्तों मेन उद्देश्य क्या है, ये आपका जो है देखभाल करता है इंपोर्ट और इम्पोर्ट का, एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ का। ये आपका इंपॉर्टेंट है इंस्टीट्यूट, इसको भी आपको याद रखना है। और दोस्तों जो आपका फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट होता है, ये जो है स्टेट के एंटोमोलॉजिस्ट और प्लांट पैथोलॉजिस्ट के द्वारा दिया जाता है किसी जो है प्लांटिंग मटेरियल को, सीड मटेरियल को ये सिद्ध करने के लिए कि वो आपका जो है प्लांटिंग मटेरियल जो है पेस्ट से फ्री है। अगर आपके प्लांटिंग मटेरियल को ये सर्टिफिकेट मिल गया है फाइटोसैनिटरी सर्टिफिकेट, तो आपका जो है जो इनसे आपका जो प्लांट मटेरियल है या आपका जो सीड मटेरियल है ये जो है इंसेक्ट और डिजीज़ जो है फ्री रहता है। ये इसका प्रूफ होता है, ये उसी के लिए दिया जाता है। तो, तो अब बात कर लेते हैं केमिकल कंट्रोल के बारे में। तो केमिकल इसमें दोस्तों क्या होता है, जो आप केमिकल्स होते हैं, एग्रोकेमिकल्स होते हैं, उनके द्वारा आप जो है पेस्ट को करते हैं कंट्रोल। और दोस्तों ऐसे केमिकल्स जिनके द्वारा आप पेस्ट को किल करते हो उसको कहते हैं पेस्टिसाइड। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट जनरेशन के बारे में और उनके इंसेक्टिसाइड के बारे में। दोस्तों पहला इसमें आपका आता है फर्स्ट जनरेशन इंसेक्टिसाइड। ये आपके दोस्तों जो है 1939 से 1942 तक थे। इसमें आपका BHC और DDT आते हैं। दूसरा दोस्तों आपका आता है सेकंड जनरेशन इंसेक्टिसाइड, ये आपका 1944 से 1947 तक थे।
इसमें आपका दोस्तों जो है ऑर्गेनोफॉस्फेट और कार्बामेट्स आते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है थर्ड जनरेशन इंसेक्टिसाइड, ये आपके 1967 में थे। इनमें आपके जो हार्मोनल इंसेक्टिसाइड होते हैं वो आते हैं। लास्ट दोस्तों आपका आता है फोर्थ जनरेशन इंसेक्टिसाइड, ये आपके 1970 के टाइम पे थे। इसमें आपके आते हैं सिंथेटिक पायरेथ्रॉइड्स। तो ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इनके एग्जाम्पल्स और जनरेशन और उनके ईयर, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं टॉक्सिसिटी लेवल के बारे में। जब आप कोई इंसेक्टिसाइड बाई करते हो तो आपको उसकी बोतल पे या उसके डिब्बे पे आपको जो है ये लोगो मिलते हैं देखने के लिए। तो इनका मतलब क्या होता है जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों पहला आपका आता है जेड लोगो। अगर आपके जो है, अगर आपने कोई बाई किया है इंसेक्टिसाइड, अगर उस पर आपका जेड लोगो है तो इसका दोस्तों मतलब क्या होता है, एक्सट्रीमली टॉक्सिक, यानी कि आपका जो है वो एक्सट्रीमली टॉक्सिक है और उसमें जो है जो लीथल डोज होगी वो कितनी होगी, वन टू फिफ्टी मिलीग्राम पर केजी। इनके एग्जाम्पल्स की दोस्तों बात कर लेते हैं, monocrotophos, zinc phosphide, ethyl mercury acetate, ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्रोकेमिकल्स हैं जिनमें जो है आपका एक्सट्रीमली टॉक्सिक का लेबल लगा होता है। दूसरा दोस्तों आपका आता है येलो लेबल, ये आपका जो है हाईली टॉक्सिक में लगा होता है और इसकी ओरल डोज क्या होती है, इसकी जो ओरल डोज दोस्तों होती है वो होती है 51 से 500 मिलीग्राम पर किलोग्राम। इसके दोस्तों एग्जाम्पल में आता है आपका इंडोसल्फान, कार्बारिल और क्विनॉलफॉस। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है ब्लू लेबल, ये दोस्तों आपका होता है मॉडरेटली टॉक्सिक। इसकी लीथल डोज क्या होती है, 501 से 5000 मिलीग्राम पर किलोग्राम। इसके दोस्तों एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, मैलाथियान, थीरम, ग्लाइफोसेट, ये इसके एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है ग्रीन लेबल, ये आपका स्लाइटली टॉक्सिक होते हैं और इनकी लीथल डोज क्या होती है, मोर देन 5000 मिलीग्राम पर किलोग्राम। इसके एग्जाम्पल दोस्तों क्या क्या हैं आपके, मैनकोजेब, ऑक्सीफ्लोरफेन, मॉस्क्यूटो रिपेलेंट, ये दोस्तों इनके एग्जाम्पल हैं। ये दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट टेबल है, इसको आप रट लीजिए क्योंकि इससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। ये जो है इसकी डोज पूछ सकता है आपसे, इनके एग्जाम्पल पूछ सकता है, तो इसको आप याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात कर लेते हैं टाइप ऑफ पेस्टिसाइड के बारे में। जो आपके पेस्टिसाइड होते हैं वो कितने टाइप के होते हैं जानते हैं इसके बारे में। दोस्तों पहला आपका आता है इंसेक्टिसाइड। ऐसे केमिकल जिनके द्वारा हम इंसेक्ट को किल करते हैं उनको कहते हैं इंसेक्टिसाइड, जैसे आपका इंडोसल्फान हो गया, मैलाथियान हो गया। दूसरा दोस्तों आपका आता है रोडेंटिसाइड। ऐसे केमिकल्स जिनके द्वारा हम जो है रैट्स को करते हैं कंट्रोल, उनको कहते हैं रोडेंटिसाइड्स। इसमें दोस्तों आपका आता है जिंक फास्फाइड।
नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है एकेरीसाइड्स। इनके द्वारा हम जो है माइट्स को कंट्रोल करते हैं क्रॉप में। इसका एग्जाम्पल क्या है दोस्तों? डाइकोफॉल। आपको इनके एग्जाम्पल याद रखने हैं, ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है एवीसाइड। ऐसे केमिकल जिनके द्वारा हम जो है बर्ड्स को किल करते हैं या बर्ड को कंट्रोल करते हैं, तो उनको कहते हैं एवीसाइड। इसका एग्जाम्पल क्या है? एंथ्राक्विनोन। नेक्स्ट आपका क्या है? मोलसीसाइड। ऐसे केमिकल जिनके द्वारा हम जो है स्नेल को और स्लज को करते हैं कंट्रोल। इसका एग्जाम्पल क्या है? मेटल्डिहाइड। नेक्स्ट दोस्तों आपका है निमेटिसाइड। ऐसे केमिकल जिनके द्वारा हम जो है निमेटेड्स को करते हैं कंट्रोल, तो उनको कहते हैं निमेटिसाइड। इसका एग्जाम्पल दोस्तों क्या है? इथाइलिन डाइब्रोमाइड। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है फंजीसाइड। ऐसे केमिकल्स जिनके द्वारा हम फंगस को कंट्रोल करते हैं, उनको किल करते हैं, उन्हें कहते हैं फंजीसाइड। इसमें आपका कॉपर ऑक्सीक्लोराइड आता है। नेक्स्ट दोस्तों आपका आता है बैक्टीरिसाइड। ऐसे केमिकल्स जिनके द्वारा हम बैक्टीरिया को कंट्रोल करते हैं, जो प्लांट डिजीज लगते हैं बैक्टीरिया वाले, उनको रोकते हैं, तो उनको कहते हैं बैक्टीरिसाइड। इसका एग्जाम्पल क्या है? स्ट्रेप्टोमाइसिन सल्फेट। नेक्स्ट दोस्तों क्या है आपका? हर्बिसाइड। ऐसे केमिकल्स जिनके द्वारा हम वीड्स को, हर्ब्स, हर्ब्स को कंट्रोल करते हैं, किल करते हैं, उन्हें कहते हैं हर्बिसाइड। इसका एग्जाम्पल दोस्तों है टू फोर डी। तो ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं, इनको आप याद रखिएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं role of pesticide in IPM. जो आपका दोस्तों एग्रोकेमिकल्स होते हैं, पेस्टिसाइड होते हैं, इनका रोल क्या होता है integrated pest management में। तो दोस्तों जो आपका एग्रोकेमिकल्स होते हैं ये इजीली जो है आपको मिल जाते हैं मार्केट में, और जब आप जो अदर मेथड्स हैं कंट्रोल के, जब आप उनको यूज करते हैं, जब उनसे आपका क्रॉप में पेस्ट से कंट्रोल नहीं होता है, तो लास्ट में आप जो है केमिकल्स को यूज करते हैं। केमिकल से दोस्तों आप जो है इजीली पेस्ट को जो है किल कर पाते हो और अपने क्रॉप को बचा पाते हो। तो केमिकल कंट्रोल जो आपका होता है मेथड, ये मोस्ट इफेक्टिव मेथड में जो है इसकी गिनती आती है। नेक्स्ट दोस्तों क्या है आपका, जो आपके एग्रोकेमिकल्स होते हैं दोस्तों, ये आपके जो है मार्केट में मिल जाते हैं हर टाइप के। जैसे आपका दोस्तों क्या हुआ, जैसे आपका दोस्तों होता है डिपेंडिंग ऑन क्रॉप, जैसे आपका हो गया insect and nature of damage, यानी कि आपका जो पेस्ट है उसकी, उसका नेचर क्या है, तो उसके अकॉर्डिंग आप जो है मार्केट में जा करके ले सकते हैं पेस्टिसाइड। तो आपको ये मार्केट में हर टाइप के मिल जाएंगे, इनकी रेंज ऑफ वैरायटीज़ होती हैं अवेलेबल मार्केट में, तो ये भी इसका एक बेनिफिट है। नेक्स्ट क्या है दोस्तों, इसको आप जो है लार्ज एरिया में अप्लाई कर सकते हो, कम क्वांटिटी में इसको लार्ज एरिया में आप जो है यूज कर सकते हो और आसानी से पेस्ट को कर सकते हो कंट्रोल। नेक्स्ट क्या आता है दोस्तों, ये आपका जो है कॉस्ट इफेक्टिव होता है, इसमें आपकी लागत कम आती है। जो बायो कंट्रोल एजेंट्स होते हैं वो आपके महंगे होते हैं, और कंपेयर टू जो आपके पेस्टिसाइड होते हैं, इनमें आपकी लागत कम आती है और आपका जो कॉस्ट इफेक्टिवनेस होती है वो बढ़ जाती है। तो दोस्तों ये कुछ आपके इंपॉर्टेंट रोल हैं एग्रोकेमिकल के ipm में। और दोस्तों मैं आपसे लास्ट में फिर से बता दूं, जो आपका एग्रोकेमिकल्स है इनको आप सबसे लास्ट में यूज करिएगा। हम सबका उद्देश्य है कि हम सभी जो आपकी ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर है, ऑर्गेनिक फार्मिंग है, इसको प्रमोट करें और ऑर्गेनिक फूड को कंज्यूम करें, क्योंकि ऑर्गेनिक फूड आपका जो है इको फ्रेंडली होता है और जो है ह्यूमन के लिए सेफ होता है। तो जो आपका ipm था इसका कॉन्सेप्ट लाया गया था इसीलिए कि इससे जो है आपकी ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट किया जाए और आपका जो एग्रोकेमिकल्स हैं उनके कंट्रोल को कम से कम किया जाए। दोस्तों अगर आप केवल FCI AG-2 manager post के लिए अप्लाई किए हैं और आप इस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप agriculture GK प्लेटफॉर्म से FCI AG second manager के लिए कंप्लीट कोर्स इनरोल कर सकते हैं। हमारे कोर्स में हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट नोट्स फेज वन और फेज टू के लिए, YouTube classes, class notes, previous year paper, test series, one question bank, free interview guidance. ये हमारा श्योर सिलेक्शन बैच है, मतलब जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं अगर आप उसको पढ़ते हो तो उसके बाहर से कुछ आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। और इस कोर्स का प्राइस पड़ेगा केवल आपको फिफ्टीन नाइन नाइन रुपीज़। अगर आपको ये कोर्स बाय करना है तो आप वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करिए, वहाँ पर आपको agriculture GK ऐप की लिंक मिल जाएगी और हमारे वेबसाइट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इस कोर्स को बाय कर सकते हो। अगर कोई क्वेरी होती है तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, मेरे नंबर की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपके लिए हमारी ये वीडियो यूजफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको एफसीआई और जो अदर एग्जाम्स होते हैं एग्रीकल्चर के सभी एग्जाम्स की नोटिफिकेशन, उनकी जॉब की अपडेट्स, इसके अलावा आपका उनके प्रीवियस ईयर के जो पेपर्स होते हैं और डेली क्लासेस प्रोवाइड की जाती हैं एग्जाम ओरिएंटेड। तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करिए दोस्तों। इसके अलावा आप जो है मोर अपडेट्स के लिए हमारे जो टेलीग्राम ग्रुप है, इंस्टाग्राम पेज है, उसको फॉलो करिए और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को आप ज्वाइन करिए। अगर आप दोस्तों किसी भी कृषि परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, किसी आप एग्रीकल्चर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आप agriculture GK ऐप को इंस्टॉल करें। हमारे ऐप पे आपको इंडिया के सभी स्टेट के एग्जाम्स के अफोर्डेबल प्राइस पे कोर्सेज मिल जाएंगे। आप अपनी नीड के अकॉर्डिंग कोर्सेज बाई कर सकते हैं। Thank you so much.